सब्सक्राइब करें तोड़े न्यूस ट्वेंटी वाविक्स सिवेंग को और दबाए इस बें लाइकन को इलाइची के दानों को 2-3 बादाम वर 2-3 पिस्ता के साथ 2-3 चमच दूद ढालकर पीस लें अब एक किलास दूद में से मिलाकर आधा होने तक गाढ़ा करें फिल इस में मिश्री मिलाएं और खाएं ये बच्चों के लिए बहुत फायदेमंद होता है, मुह का संक्रमन दूर करे मुहन की दुरगंद, किसी तहे का संक्रमन, अलसरीन सबसे इलाइची बचाता है, सांसों में बढबुसी बचने के लिए रोज इलाइची खाएं, यदि केले अधिक मात्रा में खा लिये हों, तो गले में खराश है, तो सुबह मुटते समय और रात को सोते समय, छोटी इलाइची चबा-चबा कर खाएं और गुन-गुना पानी पियें, क्यदि गले में सूजन आ गई हो, तो मूली के पानी में छोटी इलाइची पीसकर सेवन करने से लाब होता है, सर्दी खासी और छीक मुख में छाले हो जाने पर बड़ी इलाइची को महीन पीस कर उसमें पिडिसी हुई मिश्री मिलाकर जबान पर रखें, तुरंट लाब होगा, इलाइची पेट में गयास और एसडिटी में राहत देती है, क्यदि खाना खाने के बाद एसडिटी हो, तो आप दूरत होता है, बड़ी इलाइची इस सांस लेने संबंधी बीमारियों को दूर रखने में मददगार होती है, अगर आपको अस्थमा, फेफरे में संकुचन जैसी कोई समस्या है, तो बड़ी इलाइची लेना आपके लिए बहुत फायदे मंद होगा, सर्दी खासी में भी इसका इस्तिमाल करना अच्छा रहेगा, अगर आपको अक्सर सिर्दर्द की शिकायत रहती है, तो बड़ी इलाइची के तेल से मसाज करना फायदे मंद रहेगा, इलाइची में पोटाशियम और मेगनीशन होता है, जिसकी वज़ह से ब्लड प्रेशर नियांतरित रहता है